आप सभी भाइयों बहनों का स्वागत है एक और इम्पोर्टेंट वीडियो में। इस वीडियो में आज बात करने वाले डिप्लोमा जो बच्चे 3rd सेमेस्टर में हैं उनके बारे में, जो बच्चे 5th सेमेस्टर में हैं उनके बारे में। दो बहुत बड़ा अपडेट्स निकल कर सामने आ रहा है, उन सभी को जानना आप सभी का फ़र्ज़ बनता नहीं आता, आगे जाकर आपको प्रॉब्लम हो सकता है। चलिए समझते हैं क्या क्या मैं बताने वाला हूँ। देखिए, D2D को जो परीक्षा होता है वो झारखंड के साथ साथ ऑल ओवर इंडिया में हर यूनिवर्सिटी में होता है। मतलब जहाँ से भी आपको बीटेक करना है उसके लिए एक एंट्रेंस जो परीक्षा होता है वो D2D होता है। और 2022 का D2D west Bengal में जो निकलता है उसका फॉर्म निकल चुका है, जिसका स्टार्टिंग डेट 18 से लेके 31 जनवरी तक है। मतलब आज से फॉर्म भरवाना स्टार्ट हो चुका वहाँ पे। तो जो बच्चे को झारखंड के अलावा कहीं और से बीटेक करने का मन था वहाँ से वो बीटेक कर सकते हैं। इसके ऊपर फुल इन्फॉर्मेशन मैं बहुत जल्द ला के अपलोड कर दूँगा, आज से लेकर कल के बीच में। उसको पढ़ लीजिएगा, नोटिफिकेशन को समझ लीजिएगा। उसके बाद में जिनको जिनको बीटेक west bengal से करना होगा उस फॉर्म को भर सकते हैं। और एक अपडेट मैं देना चाहता हूँ कि देखिए, झारखंड में सरकारी कॉलेज एक ही है, आप सभी को मालूम है, BIT Sindri. इसमें जितने ब्रांचेस है ये सभी ब्रांचेस आपको west bengal के सभी सरकारी कॉलेज में देखने को मिलेगा। और जिस तरह झारखंड का नियम है कि सरकारी कॉलेज में अगर नाम लिखवाना तो यहाँ का रेसिडेंट होना ही चाहिए, अन्यथा आपका एडमिशन नहीं हो सकता है। मगर west bengal में ऑल ओवर इंडिया से कोई भी बच्चे फॉर्म भर सकते हैं और वहाँ पर उनको सरकारी कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। मगर पहले वो लोग अपना west bengal के स्टूडेंट को देखेंगे, वहाँ से जो डिप्लोमा करके बीटेक करना चाहते हैं उनके बाद का सीट अगर बचा हुआ रहेगा तो वो आपको इक्वालिटी वहाँ एडमिशन ले लेंगे। ये भी नहीं कहेंगे कि आप वहाँ का लाकर रेसिडेंट दीजिए या वहाँ का जाति, आपका झारखंड का भी रहेगा तो काम चल जाएगा। मगर झारखंड के जाति आरक्षण में आने के बावजूद भी आपको west bengal में जनरल की तरह ट्रीट किया जाएगा। इसके ऊपर जब हम वीडियो बनाएंगे उसमें अच्छा से बता देंगे आप सभी को। मैं खुद D2D की परीक्षा का फॉर्म हो सके तो भरूंगा, तो मैं आप सभी को सलाह दे देना चाहता हूँ। तो जो लोग उस वीडियो का इंतजार कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर इसमें मुझे लगभग 200 लाइक आ जाएगा तो मुझे लगेगा कि हाँ आप सभी को वो वीडियो का ज़रूरत है ना, अन्यथा D2D लिखते रहिएगा, आपको बंगाली वीडियोज़ मिलेगी, बंगाली लैंग्वेज में वीडियोज़ मिलेगी यूट्यूब में, जिसमें आप समझ भी नहीं पाइएगा। चलिए अब समझते हैं कि मैं 3rd सेमेस्टर के बारे में क्या कहने वाला हूँ। देखिए, 3rd सेमेस्टर में जो बच्चे 2021 में नाम लिखवाए लेटरल एंट्री के थ्रू, उन सभी को यह जानना होगा कि वो सभी का परीक्षा तो 1st सेमेस्टर 2nd सेमेस्टर होगा नहीं, क्योंकि वो लोग डायरेक्टली 3rd सेमेस्टर में नाम लिखवाए। मगर उनका एक पेपर होता है इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का, उन, उसका उसको परीक्षा देना पड़ता है। तो जो बच्चे 1st सेमेस्टर में नहीं भी ए, मतलब जो 1st सेमेस्टर का एग्ज़ाम जो होता है इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का, वो एग्ज़ाम जब दोबारा होता है, जब आप 3rd सेमेस्टर में रहते हो तो आपको इसका पेपर को एक देना पड़ता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई बच्चे हैं जो ने 21 में नाम लिखवाया, 21 में नाम लिखवा लेने के बाद में वो 3rd सेमेस्टर में है, तो उनको अपना वो वाला पेपर क्लियर करना पड़ेगा। सभी पेपर नहीं पढ़ना पड़ता है, बस एक पेपर इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का नाम है जिसका सब्जेक्ट कोड 105 है, 105। और माइनिंग में जो भी बच्चे 2nd ईयर में नाम लिखवाए हैं लेटरल एंट्री के थ्रू, उन सभी के पेपर का नाम है M105। इस पेपर को आपको देना ही देना होगा। तो अगर 3rd सेमेस्टर का एग्ज़ाम होता है तो थर्ड का पेपर तो आपको देना ही है आपके अकॉर्डिंग से। इसके अलावा आपको 1st सेमेस्टर में जो इंजीनियरिंग ग्राफिक्स है, 2nd सेमेस्टर में नहीं होता, ये 1st सेमेस्टर में जो होता उस पेपर को आपको देना होगा, तभी जाकर आप डिप्लोमा अच्छा से पास कर पाइएगा, आपके पास डिग्री रहेगा। नहीं आता अगर इस पेपर को छोड़ दीजिएगा तो दिक्कत है।
इस पेपर को फॉर्म भरने का मौका कब मिलेगा? जब आप 3rd सेमेस्टर का एग्जामिनेशन फॉर्म को भरिएगा, या जो भी आपके जूनियर होंगे 1st सेमेस्टर में जब उन लोगों का एग्जामिनेशन फॉर्म भरवाया जाएगा, उसमें लॉगिन कर कर आपको केवल एक ही पेपर को टिक मारना है, 105 है सब्जेक्ट कोड आपका। माइनिंग वाले कब भरेंगे? माइनिंग का जब 2nd ईयर का एग्जामिनेशन होगा, जब 1st ईयर का जूनियर एग्जाम होगा, तब उस जगह पे ये भरेंगे एम वन जीरो फाइव। अभी इनको नहीं ध्यान देना है, इनका एग्जाम जून जुलाई में होने वाला 1st ईयर माइनिंग का, उस समय देखेंगे। मगर जो बच्चे 3rd सेमेस्टर में अगर परीक्षा हो जाती है तो आपको भरना होगा। परीक्षा ऑनलाइन भी होगी तब भी आपको उस पेपर को टिक मारना ही होगा, प्रमोशन भी मिलेगा तब भी, मतलब उस पेपर को आपको लेकर ही आगे बढ़ना है। तो अपने कॉलेज के एचओडी से एक बार बात कर लीजिएगा, अपने कॉलेज के प्रिंसिपल लोग से, कि सर ये 105 पेपर जो कोड है सब्जेक्ट कोड इंजीनियरिंग ग्राफिक्स, ये क्या है और क्या से इसको फॉर्म भरना है या नहीं भरना और किस तरह से भरना है, वो आपको बता देंगे। याद रखिएगा ये मेरा अपडेट देने का काम था, मैं अपडेट दे दिया। इसका अधिक जानकारी के लिए अपने कॉलेज के मैनेजमेंट से बात कर लीजिएगा। इस वीडियो को चाहिएगा तो उनका फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आशा और उम्मीद है कि अगर इस वीडियो में टू के सॉरी दो हज़ार दो हज़ार व्यूअर आए या ना इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 200 अगर लाइक आ जाता है तो मुझे ये लगेगा कि जिनको जिनको D2D जानना है हिंदी में west bengal के बारे में, उनके लिए मैं प्रयास करूँगा, एक अच्छा सा वीडियो बना दूंगा और उस वीडियो के माध्यम से ये भी बता दूंगा किस तरह से आप फॉर्म भर सकते हो स्क्रीन रिप्रेजेंट करके। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।